फ्रेंड्स, pregnancy के दौरान गर्भवती महिला के बॉडी में आए बदलाव और उनके कुछ ऐसे अंग होते हैं जिसमें दर्द से गांव की जो दादी माँ नानी माएँ हुआ करती हैं वो कैसे बताया करती हैं कि उनके गर्भ में लड़का है या फिर एक लड़की है। तो आज के वीडियो में मैं आपको लड़का होने के कुछ ऐसे सिम्टम्स बताऊंगी, जैसे कि आपके इन अंगों में अगर दर्द रहता है pregnancy के दौरान तो आप इससे अनुमान लगा सकते हैं कि आपके गर्भ में एक बेटा ही पल रहा है। तो कौन-कौन से वो सिम्टम्स हैं जानने के लिए वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन क्लिक करके ऑल पर ज़रूर दबा दे ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो सबसे पहला जो अंग है वो है आपकी जांघें। अगर आपके जांघों में बहुत ज़्यादा दर्द की समस्या होती है, साथ ही आपके पैरों की जो नसें हैं वो चढ़ जाती हैं, रात को सोते वक्त आपको बहुत ज़्यादा बग्घा लगता है, अगर आप थोड़ी सी भी सीढ़ियाँ चढ़ती हैं तो आपकी जो जांघें हैं वो बहुत ज़्यादा अकड़ जाती है, आप जल्दी से सीढ़ी चढ़ नहीं पाती हैं, सीढ़ी चढ़ते वक्त बहुत ज़्यादा पैरों में दर्द की समस्या होती है। तो ऐसे में आप अनुमान लगा सकते हैं कि आपने baby boy कंसीव किया है। अगर सीढ़ियाँ चढ़ते वक्त आपकी सांसें बहुत ज़्यादा फूलती हैं या फिर आप ज़्यादा देर तक चलती हैं तो आपके पैरों में दर्द की समस्या हो जाती है, साथ ही आपको बहुत ज़्यादा सांस फूलने की भी समस्या हो रही है, तो ये गर्भ में लड़का होने के सिम्टम होते हैं। नेक्स्ट है कि अगर pregnancy के शुरुआत से ही आपके सिर में दर्द की समस्या बनी हुई है और आपको थोड़ी थोड़ी देर के लिए अगर सिर दर्द की समस्या पूरे pregnancy में होती है, फिर खुद ही वो सिर दर्द जो है छूट भी जाता है, तो माना जाता है कि आपके गर्भ में एक लड़का पल रहा है। नेक्स्ट है कि अगर आपके कमर में दर्द की समस्या रहती है, आपके हिप्स में दर्द और चुभन बना रहता है, तो ये भी गर्भ में लड़का होने के ही सिम्टम माने जाते हैं। अगला है कि अगर आपके पेट के निचले हिस्से में आपको दर्द की समस्या होती है, पेट के निचले हिस्से में आपको सातवें महीने से दर्द की समस्या हो रही है, तो माना जाता है कि आप गर्भ में एक baby boy ही पल रहा है। अगला सिम्टम है कि अगर आपके स्तनों में आपको हल्का फुल्का दर्द महसूस होता है, चुभन सा महसूस होता है, अगर आप छूती हैं तो छूने से आपको दर्द महसूस होता है, तो ये भी लड़का होने के ही साइन माने जाते हैं। नेक्स्ट सिम्टम है कि अगर आपको आपके प्राइवेट पार्ट में दर्द की समस्या नज़र आती है, अगर आपको सातवें महीने से आपके प्राइवेट पार्ट में दर्द की समस्या हो रही है, तो इससे आप 99% तक अनुमान लगा सकते हैं कि आपने baby boy कंसीव किया है, क्योंकि लड़के जो होते हैं वो जल्दी ही हेड डाउन पोजीशन में आ जाते हैं। सातवें महीने में लड़के जो होते हैं वो पेट के निचले हिस्से में आ जाते हैं, जिसकी वजह से आपके प्राइवेट पार्ट में दर्द की समस्या बनी रहती है। तो फ्रेंड्स, इन अंगों में दर्द से आप अनुमान लगा सकते हैं कि आपने baby boy कंसीव किया है, क्योंकि गाँव की जो दादी नानी माएँ हुआ करती है उनका ये अनुभव है और जिन्होंने baby boy को जन्म दिया है उनका भी ये अनुभव है। मैंने भी अपने pregnancy में इस चीज़ को नोटिस किया है, तभी आपके साथ इसे शेयर कर रही हूँ। वीडियो बनाने का उद्देश्य लड़का लड़की में बिल्कुल भी भेदभाव करना नहीं है, बस आपके मन की उत्सुकता को दूर करने के लिए बनाया गया है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।